हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग और स्वागत है आपका Aaj Ki Tazaa Khabar में। आज है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मई और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग हिंदू और indianexpress के एडिटोरियल्स को डिस्कस करते हैं। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि आज का हमारा कोट क्या है। और हाँ, एक और चीज़ कोट स्टार्ट करने के पहले मैं बोलना चाहूँगा कि और, और ऑब्वियसली आप लोगों को सब कुछ पता चल गया होगा अभी विजन से रिलेटेड जो भी था कि मेल वगैरह जो किया था हम लोगों ने, तो मेरे ख्याल से आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल चुकी होगी कि उन्होंने डिनाई कर दिया है एक तरह से कि आप जो भी कॉपीराइटेड मटीरियल है उसको इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो अब वही है कि जो हम लोग मतलब जो हमारा प्लान बी था एक तरह से, तो उसके ऊपर ही हम लोग काम करेंगे और हम लोग नोट्स जो बनाते हैं, नोट्स बनाकर आपको जो भी वीडियोस पुराने वाले थे, जो भी कंटेंट था, तो उसको हम लोग प्रोवाइड कर देंगे। ठीक है, तो आप लोग बस थोड़ा वेट करते रहिए और सारी चीज़ें वापस आ जाएंगी। तो चलिए कोट देखते हैं हमारा। तो कोट है हमारा, sometimes we are tested not to show our weaknesses but to discover our strengths. तो आप देख सकते हैं कि ये कितना ज़्यादा एप्ट अगर देखा जाए तो यह पर्टिकुलर कोट है अभी प्रेजेंट सिनेरियो में हम लोगों के लिए भी है और, और कुछ लोग और, और भी लोगों के लिए जो लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखा जा सकता है कि कभी भी जब भी हम लोग को टेस्ट किया जाता है, अब जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप क्विज लगाते हैं तो क्विज लगाते हैं तो उस टाइम पे आप इसको दो तरीके से देख सकते हैं कि आपको क्या-क्या चीज़ें पता हैं और दूसरी चीज़ हो गया क्या-क्या आपको नहीं पता है। ठीक है, तो जो चीज़ें आपको पता है वो आपके लिए स्ट्रेंथ की तरह काम करेंगी और जो चीज़ें आपको नहीं पता है वो आपके लिए वीकनेसेस की तरह काम करेंगी। तो ऐसा हो सकता है कभी-कभी कि आपको ज़्यादा, आपके क्वेश्चन ज़्यादा रॉन्ग हो जाएँ या आपके क्वेश्चन ज़्यादा राइट हो जाएँ। जब ज़्यादा रॉन्ग होंगे तो आप लेके चलेंगे कि अरे मतलब क्विज मैंने लगाया और मुझे पता ही नहीं चल पा रहा है कि सा-, मतलब मैंने पढ़ा है वो सारा कुछ तो बेनिफिट ही नहीं हुआ, मैक्सिमम तो मेरे गलती हो गए। तो आप उसको एक तरह से परसीव करोगे कि वीकनेसेस हैं आपके, आपके में ज़्यादा। और अगर जिसके, जिस, जिन्होंने टेस्ट लगाया और उसके 70-60% अगर सही हो गए तो वो बोलेंगे कि मेरे ज़्यादा क्वेश्चन सही हो रहे हैं, मैंने अच्छे से पढ़ाई किया। तो यहाँ पे वही चीज़ पॉइंट आती है कि आप पर्टिकुलर चीज़ को किस तरह से, आप अपने टेस्ट को किस तरह से परसीव करते हो, उसके ऊपर यहाँ पे ये पर्टिकुलर कोट उसी, उसी को एक तरह से दर्शाता है। और यहाँ पे वही चीज़ बताता है कि अगर आप बेसिकली फोकस अगर आप आपका, आपका पूरा 100% अगर स्ट्रेंथ के ऊपर रहेगा तो ऑब्वियसली आप और ज़्यादा इंप्रूव करोगे। हाँ, अपने वीकनेसेस पे भी ध्यान रखना है क्योंकि ऑब्वियसली इंप्रूवमेंट आप किस एरिया में करोगे, वीकनेसेस वाले एरिया में ही करोगे ना। पर हाँ, अपने स्ट्रेंथ को भी खराब नहीं होने देना है। तो यही चीज़ है, आप टेस्ट लगाइए तो टेस्ट में आपको पता चलेगा अगर आपके 40 मार्क्स भी आ रहे हैं, 50 मार्क्स भी आ रहे हैं, तो एटलीस्ट आपके 50 मार्क्स तो आ रहे हैं, आपको इतना तो पता चल गया कि वो 50 मार्क्स सही है मेरे, और वो, वो मेरा स्ट्रेंथ हो गया। आप उसके ऊपर बिल्ड अपॉन करना है आपको, बस वहाँ से बढ़ना है ना आगे, रादर देन वीकनेसेस को, अ, मतलब दिमाग में रख के कि आगे टेस्ट ही नहीं लगाना है। तो यही है इस पर्टिकुलर कोट का। और हम लोग भी अभी एक तरह से जूझ रहे हैं, अगर आप देखा जाए तो पर्टिकुलर जो सिनेरियो था कि कॉपीराइट का और ये सब, तो वही है कि हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने कोशिश किया कि रादर देन इसको वीकनेस के वीकनेस समझ के और, अ, हो, क्या कर सकते थे हम लोग के, अ, पढ़ाना ही बंद कर देते या ऐसा कुछ करते, पर हम लोगों ने क्या सोचा, हम लोगों ने सोचा कि इसके ऊपर भी बिल्ड अपॉन किया जा सकता है और इस पर्टिकुलर सिनेरियो को हम लोग एज एन अपॉर्चुनिटी भी ले सकते हैं। तो बस यही है। अब इस, इस कोट को इतने में ही हम लोग ख़त्म करते हैं। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब थोड़े सीरियस बातों के बाद अब मैं आपको थोड़ा एक बहुत, बहुत ही अच्छी स्टोरी बताता हूँ, बहुत ही यूनिक सी स्टोरी बताता हूँ। आप सोच रहे होंगे कि म्यू का नाम म्यू क्यों पड़ा, तो ये बहुत ही यूनिक क्वेश्चन एक तरह से हो सकता है कि आखिर पर्टिकुलरली क्यों पड़ा है उसका नाम। तो ये बहुत यूनिक कहानी है, ठीक है, आप गौर से सुनिएगा इसको। हुआ क्या कि जब म्यू आई तो मैंने उससे पूछा, ठीक है, नॉर्मली होता क्या है कि आप पूछते हो तो, अ, होता क्या है कि नॉर्मली लोग क्या करते हैं कि खुद से अपना ना, खुद से नाम रख देते हैं, किसी भी अगर पेट रखते हैं या फिर कोई बच्चा होता है तो इस तरह से। पर यहाँ पे मैंने क्या किया, मैंने म्यू से पूछा कि यार तुम्हारा नाम क्या रखा जाए, कोई अच्छा सा क्यूट सा नाम बताओ। तो उसने रिप्लाई किया म्यू।
तो इस कारण से मैंने उसका नाम म्यू रख दिया। कितनी यूनिक स्टोरी है ना। तो ये मैंने मैंने सोचा था कि ये भी एक स्टोरी है अच्छी सी, तो मैं आपको बताऊं। तो चलिए अब हम लोग एडिटोरियल का डिस्कशन शुरू करते हैं। तो आज का जो सबसे पहला एडिटोरियल है वह है China better prepared for the post Covid world. ठीक है, तो यहाँ पे बेसिकली चाइना से रिलेटेड आप समझ सकते हो कि ये चाइना से रिलेटेड है, बट ऐसा नहीं है। इसमें जो इसका जो फर्स्ट हाफ है इस पर्टिकुलर एडिटोरियल का, वो पूरा फोकस किया है इंडियन इकोनॉमी के ऊपर में, और बहुत अच्छे अच्छे पॉइंट्स दिए हुए हैं इन्होंने। जो भी ट्रांसेस एक तरह से अनाउंस हुए थे उसके भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पे इन्होंने इंक्लूड किए हुए हैं। मतलब आपको अगर आपने ट्रांसेस अगर नहीं भी सुने हैं और उसको अगर अच्छे से नहीं भी पढ़ा है तो आपको यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे पॉइंट्स मिल जाएंगे। और सेकेंड हाफ में फिर इन्होंने इंडिया, पहले चाइना का बताया कि चाइना ने क्या स्टेप्स लिया है, और उसके बाद इंडिया और चाइना का जो एक तरह से कौन सा आगे फ्यूचर में कौन से स्टेप्स लेने वाले हैं उसको इन्होंने डिस्कस किया है। तो यहाँ पे इन्होंने यही स्टार्ट किया है कि there are good reasons why the pandemic is unlikely to end Beijing's unambitious power outreach, a point India must note. तो यहाँ पे कहने का यही मतलब है कि नॉर्मली अगर देखा जाए तो बाकी सारे कंट्रीज और बहुत सारे एनालिस्ट ये बोल रहे हैं कि चूंकि चाइना में एक तरह से यह कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक स्टार्ट हुआ था, पर हुआ क्या कि अब उसके होना क्या चाहिए था कि उससे वहाँ की इकोनॉमी बहुत ज़्यादा ख़राब हो जानी चाहिए थी, या फिर मतलब वर्ल्ड ऑर्डर में उनका जो है पूरा भरोसा खत्म हो जाना चाहिए था। पर ऐसा अगर देखा जाए तो अभी प्रेजेंट सिनेरियो में है, पर, पर चूंकि चाइना सबसे पहले रिकवर कर गया है इस पर्टिकुलर पैंडेमिक से, तो अब चीज़ ये हो सकती है कि आगे चल के उस वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें अच्छी भी हो सकती हैं, और जो भी स्टेप्स वहाँ पे लिए जाएंगे तो वो ऐसे स्टेप्स होंगे जो ऑब्वियसली ग्लोबल आउटरीच में एक तरह से अच्छा खासा उस, उनका सिनेरियो बनाएगा और अच्छा खासा उनका इमेज बना, बनाने का काम कर सकता है। तो यही चीज़ यहाँ पे बोला है कि ऐसा हो सकता है कि जो भी बीजिंग का एम्बिशियस पावर आउटरीच है वो हो सकता है कि उसको एंड ना करे, रादर देन मतलब इंडिया अगर ये परसीव करेगा करके चलेगा कि चाइना को बहुत ज़्यादा नुकसान ही होने वाला है, तो ऑब्वियसली वो एक तरह से बैड इंप्रेशन लेके चलिए, या फिर बाद में उनके साथ धोखा भी हो सकता है, मतलब इंडिया के साथ। तो ऑब्वियसली यहाँ पे वही चीज़ बोली जा रही है। तो यहाँ स्टार्ट उन्होंने वैसे ही किया है कि किस तरह से जब एस जयशंकर ने कुछ एक टाइम पहले एक लेक्चर दिया था, तो वहाँ पे उन्होंने बताया था कि अगर देखा जाए तो टेक्नोलॉजी, कनेक्टिविटी और ट्रेड जो है यही होगा आगे चल के फ्यूचर डिसाइड करेगा ग्लोबलाइजेशन का और किस तरह से चीज़ें आगे बढ़ती हैं। पर अगर देखा जाए तो उसके बाद हो क्या गया, तो उसके बाद कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक आ गया। अब पैंडेमिक के कारण सारा कुछ एकदम पूरा जो भी इक्वेशन था पूरा चेंज हो गया हुआ है, और ये उन्होंने भी नहीं सोचा था। तो अब हम लोग क्या कह सकते हैं कि हो सकता है कि पैंडेमिक जो है पोस्ट कोविड वर्ल्ड को एक तरह से पूरा पूरी तरह से चेंज करने वाला है। तो ये हो गया। अब यहाँ पे इन्होंने फिर डिस्कस किया है कि किस तरह से इंडिया जो है वो उसके वो एक तरह से डीप इकोनॉमिक इंपैक्ट को झेल रहा है। तो यहाँ पे उन्होंने वही बताया कि हम लोग जानते हैं कि इंडिया का, इंडिया में अगर देखिएगा तो जो पॉजिटिव केसेस के नंबर हैं वो चाइना से ऊपर जा चुके हैं, और अभी, अभी फिगर जो है वो एक लाख के ऊपर ऑलरेडी चला गया है पॉजिटिव केसेस का। तो ये हम देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा एक तरह से भयावह सिनेरियो है और काफ़ी डर, मतलब बहुत बहुत लोगों को डर लग सकता है इस पर्टिकुलर चीज़ से। तो यहाँ पे वही चीज़ बोला है इन्होंने। अब इसके बाद इन्होंने बताया कि यह जो पैंडेमिक है ये बाकी पैंडेमिक से इसलिए डिफरेंट है क्योंकि अगर यहाँ पर आप नोटिस करोगे तो जो ह्यूमन कॉस्ट है ना उससे ज़्यादा हमारे, हमारे ऊपर इकोनॉमिक इंपैक्ट पड़ा है। अब फॉर एग्जांपल आप सोचोगे कि ये कैसे, तो ह्यूमन कॉस्ट आप देखिए कि ह्यूमन कॉस्ट क्या होगा। नॉर्मली जिन लोगों की डेथ हो रही है या फिर जो लोग एक तरह से अभी आईसीयूज में हैं और अभी भी मतलब लाइफ और डेथ का बैटल को तो कर रहे हैं। तो ये होगा ह्यूमन कॉस्ट। पर अगर आप देखिएगा जो इकोनॉमिक इंपैक्ट पड़ा तो उससे क्या हुआ, बहुत सारे माइग्रेंट्स को एक अपनी जगहों से मूव करना पड़ा दूसरे जगहों से, उसमें उसके बाद भी बहुत सारे लोग, लोगों की डेथ भी हो गई है इस पर्टिकुलर सिनेरियो के कारण, ना कि कोविड से हुआ, रादर देन हंगरी होने के कारण या फूड के कारण, या इवन आप ट्रेन से एक्सीडेंट जो हुआ वो सब चीज़ें, या फिर ट्रक में एक्सीडेंट्स हो रहे हैं, तो ये देख सकते हैं। तो ये सब क्या है, ये सब एक तरह से इकोनॉमिक इंपैक्ट के कारण ही देता है ना। तो वही है कि यह पैंडेमिक जो है बाकी पैंडेमिक से इसलिए डिफरेंट है क्योंकि अगर आप देखोगे तो सिर्फ डिजीज के कारण लोग नहीं मर रहे हैं, बट इकोनॉमिक इंपैक्ट के कारण भी मर रहे हैं। तो इस कारण से इन्होंने बोला है कि यह काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है। और फिर यहाँ पे इन्होंने बताया है कि आखिर ये जो पैंडेमिक आया इससे क्या-क्या चीज़ें आई, इंडिया पे क्या-क्या फ़र्क पड़ा। तो यहाँ पे वही है कि जॉब लॉसेस काफ़ी ज़्यादा हुए। इसके बाद अगर देखिएगा तो अप्रैल के महीने में एक्सपोर्ट जो है वो एकदम नील के बराबर हो गया, मतलब पास्ट थर्टी ईयर्स में सबसे वर्स्ट था परफॉर्मेंस। तो ये दूसरा पॉइंट हो गया। तीसरा पॉइंट यहाँ पे इन्होंने बताया कि हम लोग देख सकते हैं कि जो भी इंडियन माइग्रेंट वर्कर्स हैं और उन, मतलब वो लोग किस तरह से एक तरह से डिस्ट्रेस सिनेरियो में हैं, एमलेसली घूम रहे हैं, भूखे हैं और उनके पास कोई काम नहीं है, फैमिलीज को एक तरह से उठा ढो के वो लेके जा रहे हैं हाईवेज के थ्रू पैदल चलकर या साइकिल्स पे। तो ये सब सिनेरियो है। तो ये सब प्रॉब्लम क्यों हुआ है? ऑब्वियसली पैंडेमिक के कारण हुआ है। अब यहाँ पे फिर आगे इन्होंने यही बताया है कि इंडिया को, इंडिया ऑलरेडी एक तरह से विटनेस कर रहा था इकोनॉमिक डाउनस्लाइड को, ये तो मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है, पर कोविड नाइनटीन पैंडेमिक जो आया उसके कारण और भी ज़्यादा सिचुएशन खराब हो गए। अब यहाँ पे इन्होंने बताया है कि किस तरह से जो नरेंद्र मोदी ने, हमारे जो प्रधानमंत्री हैं, उन्होंने ट्वेंटी लाख करोड़ का स्टिमुलस पैकेज दिया, जिसको अब हम लोग, उन्होंने क्या बताया, उन्होंने बताया टेन परसेंट है जीडीपी का, और कह भी सकते हैं ये सही भी है, पर वही है कि अगर बहुत सारे इकोनॉमिस्ट का देखिएगा तो वो लोग एक तरह से कैलकुलेट करके बता रहे हैं, क्योंकि जो भी, जो भी टेन परसेंट जो उन्होंने जीडीपी का बताया है उसमें बहुत सारे स्टिमुलस पैकेजेस और बहुत सारी जो पैकेजेस थी rbi की भी, तो वो सारी चीज़ें इन्होंने इंक्लूड कर लिया है। और एक और चीज़ है कि यहाँ पे स्टिमुलस पैकेज जो है ये टेन परसेंट वाला, इसमें इन्होंने फिस्कल पॉलिसीज और मॉनेटरी पॉलिसीज दोनों को इंक्लूड किया हुआ है। वहीं अगर आप दूसरी कंट्रीज का देखिएगा तो वहाँ पे सिर्फ उन्होंने फिस्कल पॉलिसी, अब, अब आपको समझ में आ, आना चाहिए मेरे ख्याल से कि फिस्कल पॉलिसी और मॉनेटरी पॉलिसी क्या है। तो फिस्कल पॉलिसी ऑब्वियसली गवर्नमेंट द्वारा पॉलिसी जो बनाई गई है और गवर्नमेंट द्वारा सिर्फ स्टिमुलस जो दिया गया है। और इन्होंने इंडिया में क्या हुआ है, इंडिया में मॉनेटरी पॉलिसीज को भी इंक्लूड कर लिया है, मतलब यहाँ का जो सेंट्रल बैंक है उन्होंने जो भी स्टिमुलस पैकेज दिया है उसको भी इन्होंने इंक्लूड किया है। तो ये एक्स्ट्रा पॉइंट हो गया एक चीज मैं, मैंने जो आपको बता दिया। तो इकोनॉमिस्ट क्या बोल रहे हैं कि ये अगर देखिएगा तो वो सब मॉनेटरी, मॉनेटरी पॉलिसीज हटा देते हैं आप, जो आठ लाख करोड़ के आसपास बनता है, और, और भी जो पुराने पैकेजेस है उसको हटा दोगे आप तो मुश्किल से घुमा फिरा के टू परसेंट ऑफ जीडीपी हो जाता है rather than ten percent of GDP. तो आप समझ सकते हैं कि अराउंड क्या दो, दो या तीन लाख करोड़ के आसपास ही एक तरह से गवर्नमेंट दे रही है। और हम लोग, हम लोग फिर वही है कि बहुत सारे जो मतलब अपोजिशन के, अपोजिशन पार्टीज के नेता हैं वो लोग बोलेंगे जुमला है ये चीज़। तो वही है कि अब इस सिनेरियो में अगर देखा जाए तो India already economic slow down झेल रहा था और उसमें भी अगर इतना पैसा वो इकट्ठा करके और दे पा रहा है तो ये बहुत बड़ी चीज़ है हमारे लिए।
इसके अलावा यहाँ पे उन्होंने वही चीज़ बताई है कि किस तरह से सेकंड ट्रांच एक तरह से लिया है, one billion, one billion loan लिया है, वन बिलियन डॉलर्स का वर्ल्ड बैंक से कोविड नाइन्टीन रिलीफ मेजर्स को सपोर्ट करने के लिए इंडिया ने, और आगे हम, हम लोग को ऑब्वियसली ये, ये जो लोन लिया है इसको चुकाना ही पड़ेगा। अब यहाँ पे इन्होंने फिर पैकेज को डिस्कस किया है कि किस तरह से पैकेज एक मोज़ेक की तरह है, मतलब ऑब्वियसली, अ, मतलब इसको ब्लैक एंड व्हाइट की तरह आप देख सकते हो कि एक तरह से मिक्सड अप टाइप का ये पैकेज है। तो यहाँ पे उन्होंने इसी चीज़ को डिस्कस किया कि पैकेज में, पैकेज में अगर देखा जाए तो यह जो पैकेज है ये more likely to provide much needed stimulus to the economy, मतलब ऐसा हो सकता है कि ये इकोनॉमी को उतना बूस्ट ना कर पाए जितना हम लोगों ने सोचा था, और रादर देन इस ये जो स्टिमुलस दिया गया है इसके जगह अगर, अगर, अ, मतलब ऐसे स्टिमुलस दिया जाता है जो शॉर्ट टर्म के, शॉर्ट टर्म गेन की तरह होता है, जैसे for example, direct benefit transfer दे देना या फिर लोगों के हाथ में डायरेक्ट पैसा प्रोवाइड करना, तो इससे हो, होता क्या कि ज़्यादा एक तरह से इंप्रूवमेंट आता शॉर्ट टर्म, अ, बेसिस पर, यहाँ पे राइटर ने बोला है। अब यहाँ पे देखा जाए कि आखिर कौन से कौन से, अ, इंपॉर्टेंट स्टिमुलस पैकेजेस में क्या कौन से कौन से इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट हुए थे, तो ये हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस किया, पर मैं रिवाइज आपको करवा देता हूँ। जैसे स्टिमुलस टू, अम, अ, एमएसएमईज को देने की बात थी थ्री, थ्री लाख करोड़ का लोन का स्कीम के थ्रू। इसके अलावा जो भी स्ट्रेस बिजनेस सेक्टर हैं, नॉन एनबीएफसीज और ये सब, अ, ये जो पावर, पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज है, इनको एक तरह से लोन प्रोवाइड करने की बात कही गई है। माइग्रेंट वर्कर्स को फूड ग्रेन्स प्रोवाइड करने की बात कही गई है फ्री में। इसके अलावा, अ, वन लाख करोड़ का सब्सिडी भी देने की बात कही गई है एग्रीकल्चर कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ को। एलोकेशन फॉर, अ, अ, मनरेगा जो है वो भी बढ़ाया गया है। ये सारी चीज़ें स्टेप ली गई हैं और चालीस हज़ार करोड़ करोड़ कर दिया, करोड़ कर दिया गया है, एक तरह से बढ़ाया गया है इतना सारा अमाउंट। इसके अलावा स्ट्रीट वेंडर्स को बोला गया है कि क्रेडिट फैसिलिटी दी जाएगी, inter-, interest, uh, subvention for small businesses. तो ये सारी जो ये चीज़ें अगर आप देखिएगा तो ये सारा अनाउंसमेंट ऑलरेडी ट्रांसफर्स में हो चुका है और हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ है ऑलरेडी। अब यहाँ पे वही बोला जा रहा है कि यह एक तरह से मिक्स्ड है, मिक्स्ड है एक आइडियाज और थॉट्स का, और ये एक तरह से वेल प्लान्ड नहीं ब-, ब-, बनाया गया है यहाँ पे। और फिर आगे यहाँ पे इन्होंने डिस्कस किया कि ये तो हो गया स्टिमुलस जो डायरेक्ट एक तरह से दिया गया है, इसके अलावा भी बहुत सारे रिफॉर्म मेजर्स भी लिए गए हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल प्राइवेट बोला गया जो ओपन, जो डिफेंस प्रोडक्शन है उसको ओपन, डिफेंस प्रोडक्शन और कोल सेक्टर को ओपन कर दिया गया है प्राइवेट सेक्टर के लिए। इसके अलावा अगर आप देखिएगा तो एरोस्पेस को भी प्राइवेट कंपनीज के लिए खोल दिया गया है। और इसके अलावा फिर देखिएगा तो डोमेस्टिक डिफेंस प्रोक्योरमेंट में भी बोला गया है कि बजटरी सपोर्ट दिया जाएगा, और जो भी वेपन्स हैं तो उसके लिए अलग से इंपोर्ट लिस्ट बनाया जाए, निगेटिव इंपोर्ट लिस्ट बनाया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस की हैं। तो यहाँ पे इनका ये कहना है कि अगर आप देखिएगा तो ये जो पर्टिकुलर एक्शन है, प्लान ऑफ एक्शन जो लिया है गवर्नमेंट ने, इसको एक तरह से पैनिक रिएक्शन की तरह आप लिख सकते हैं रादर देन एक प्लान्ड वे में जो बनाई चीज़ है। तो यही चीज़ यहाँ पे उन्होंने बोला है और उन्होंने बोला है कि सेवन टू एट परसेंट का जो ग्रोथ रेट है वो मिलना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल रहेगा। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ तक हम लोगों ने जो डिस्कशन किया है वो सिर्फ, अ, इकोनॉमिक इंपैक्ट का ही इन्होंने डिस्कशन किया है इंडिया के ऊपर में। तो आप देख सकते हैं कि अगर, अगर आपने खाली इसको इसके लेवल पे पढ़ा होता कि इसका जो टाइटल है चाइना के हिसाब से, तो आपने सोचा होगा कि ये जी, जी एस, अ, टू का एक तरह से है और इंटरनेशनल रिलेशन से रिलेटेड है, बट इसका फर्स्ट हाफ जो है वो पूरा इकोनॉमी के ऊपर है, ठीक है। तो इस कारण से अगर आप पढ़िएगा तभी आपको आइडिया लगेगा। अब यहाँ पे इन्होंने फिर से बताया कि चाइना किस तरह से कैलिब्रेटेड मूव, मूव्स कर रहा है जो, तो यहाँ पे इन्होंने वही बताया कि अगर देखा जाए तो चाइना में अभी सिचुएशन ठीक ठाक हो गया हुआ है और वहाँ पे जो भी इकोनॉमी है और जो भी सिचुएशन है वो पटरी पे आ चुकी है ऑलरेडी। और वो लोग क्या कर रहे हैं अभी, चूंकि वो, अ, अ, सबसे पहले उन्होंने रिकवरी किया है तो वो कोशिश कर रहे हैं कि एक कैलिब्रेटेड अप्रोच फॉलो करें जिससे जो आगे का सिनेरियो है उसको अच्छे से हैंडल किया जा सके।
और ऐसा नहीं है कि ये जो सारी पॉलिसीज़ है वो अभी तुरंत ही बनी है, ये जी जिनपिंग ने पहले ही बहुत एक तरह से पुराने ऑलमोस्ट फाइव ईयर पूरा पहले ही इन्होंने अनाउंस कर दिया था कि क्या इनकी पॉलिसी रहने वाली है। जैसे for example belt and road initiative एक तरह से प्रमोट करना, इसके अलावा जो भी इकोनॉमिक और टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस है उसका एक स्टैंडर्ड डिफाइन करना, जैसे फॉर एग्जाम्पल कौन से कौन से डोमेन में, तो साइबर स्पेस, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, तो ये सारी चीज़ों में स्टैंडर्ड डिफाइन करना। तो यहाँ पे उन्होंने आगे वही डिस्कस किया है कि किस तरह से चाइना बहुत सारी चीज़ों में एक तरह से स्टैंडर्ड डिफाइन करने की कोशिश कर रहा है। जैसे for example China standards two thousand and thirty five क्या है, तो चाइना स्टैंडर्ड्स 2035 एक तरह से उन वो सारे स्टैंडर्ड्स को रिलेट करता है, नए स्टैंडर्ड्स को, जो कि इंडस्ट्रियल इंटरनेट ऑफ थिंग्स से रिलेटेड है। तो ये हम समझ सकते हैं, अगर आपसे पूछा जाए चाइना स्टैंडर्ड्स टू, टू, 2035 किस चीज़ से रिलेटेड है, तो यहाँ पे आपको आंसर करना होगा इंडस्ट्रियल इंटरनेट ऑफ थिंग्स से रिलेटेड है। और इसमें और भी क्या क्या चीज़ें आ गई, तो नेक्स्ट जनरेशन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और बायोटेक्नोलॉजी इंफ्रास्ट्रक्चर, ये सारी चीज़ें आ गई। तो इसका स्टैंडर्ड वो एक तरह से ये जो चूंकि नया एक एरिया है तो इसका जो भी स्टैंडर्ड वो बनाएंगे तो ऑब्वियसली इसका इंपैक्ट क्या पड़ेगा, पूरे ग्लोबल मतलब वर्ल्ड में इंपैक्ट पड़ेगा, क्योंकि स्टैंडर्ड बनाने वाली जो जो कंट्री होगी ऑब्वियसली वही आगे की चीज़ें डिसाइड करेगी। इसके अलावा बहुत सारे और भी इक्विपमेंट्स का उन्होंने बताया है कि जो कि हाई एंड इक्विपमेंट्स हो गए, जैसे मैन्युफैक्चरिंग हो गया या अनमैन्ड व्हीकल्स हो गया या फिर न्यू मटेरियल्स हो गया, तो इन और साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड ये सारी चीज़ें हो गई, तो इन सब का भी स्टैंडर्ड उन्होंने बताया है कि वो एक तरह से बनाए, बनाने की सोच रहे हैं चाइना, और उससे होगा क्या कि उनको एक डोमिनेंट पोजीशन मिल जाएगा जो भी ग्लोबल इकोनॉमी में है। तो वही है कि ऐसा सही, ये बात तो सही है कि जो कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक है इससे चाइना के ऊपर में थोड़ा बहुत तो इफेक्ट पड़ेगा ही, पर वही है कि ऐसा ये मानना एक तरह से बेवकूफ़ी होगा कि अगर हम बोले कि इंडिया को वहाँ का जो इकोनॉमी एक तरह से स्लो डाउन होता है तो इससे इंडिया को हंड्रेड परसेंट बेनिफिट मिलेगा। तो यहाँ पे वही चीज़ है कि इंडिया को ज़रूरत यही है कि इंडिया अगर सही से प्लान करे और सही स्ट्रैटेजी बनाए तभी जाके उनको जो भी यहाँ पे फ़ायदा उठाना है, चाइना का जो स्लो डाउन है और चाइना में जो भी इश्यूज आए हैं, तभी वो आगे बढ़ पाएगा। और चाइना की तरह ही इंडिया को भी ज़रूरत है कि कैलिब्रेटेड एक्शन ऑफ प्लान बनाए। अब अगर इंटरनेट मॉनेटरी फंड्स के फंड के हिसाब से देखेगा, उनके प्रोजेक्शन के हिसाब से, तो ऐसा माना जा रहा है कि इंडिया और चाइना दोनों में पॉजिटिव रेट ऑफ ग्रोथ देखा जाएगा, जो कि चाइना के केस में वन परसेंट होगा और इंडिया के केस में वन पॉइंट एट परसेंट होगा। पर वही है कि यहाँ पे वन अगर आप देखिएगा तो डिफरेंस सिर्फ जीरो पॉइंट एट परसेंट का है, पर वही है कि यहाँ पे इंडिया कैसे इस, इस जीरो पॉइंट एट परसेंट का फायदा उठाता है और किस तरह से एक, एक एक्शन प्लान को इंप्लीमेंट करता है, वही एक वही डिसाइड करेगा फ्यूचर कोर्स। और यहाँ पे एक और चीज़ बोली गई है कि चाइना से बहुत सारी कंपनीज उठ के आने के, आ, ऐसा अनाउंसमेंट हुआ था कि चाइना से बहुत सारी कंपनीज जाने वाली हैं, हटने वाली हैं, और वहां से हट के फिर वो कोशिश करेंगी जो भी आसपास के जो साउथ एशियन कंट्रीज हैं वहां पे अपना बेस बनाने का। तो ऐसा सोचा जा रहा था कि इंडिया को बहुत बेनिफिट मिलने वाला है, पर ऐसा नहीं है, इंडिया ही एक अल्टरनेटिव नहीं है, इसके अलावा और भी कंट्रीज है जैसे वियतनाम हो गया, इंडोनेशिया हो गया, तो ये सारी कंट्रीज भी एक अच्छे अल्टरनेटिव की तरह काम कर सकती हैं। और इंडिया को जरूरी है कि यह पर्टिकुलर अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करे, तभी वो फायदा उठा पाएगा। अब इसके बाद जो एडिटोरियल है वह है grasping the defence self reliance nettle. तो इसमें बेसिकली इन्होंने डिस्कस किया है कि किस तरह से अभी जो अनाउंस हुआ है ट्रांसेस, तो उसमें अनाउंस क्या किया गया है कि डिफेंस में एक तरह से देखा जाए तो निगेटिव इंपोर्ट लिस्ट बनाने की बात कही गई है, साथ के साथ प्राइवेट इन्वेस्टमेंट की बात भी कही गई है और इसके अलावा डोमेस्टिक प्रोक्योरमेंट की बात भी कही गई है। तो इसी इन्हीं सारी चीज़ों को इन्होंने यहाँ पे डिस्कस किया है कि किस तरह से फाइनेंस मिनिस्टर ने जो अनाउंसमेंट किया था तो उसमें क्या क्या बोला है। तो अब बोला है सबसे पहली चीज़ के प्रमोशन करेंगे सेल्फ रिलायंस का इन डिफेंस प्रोडक्शन। इसके अलावा जो भी लॉन्ग लॉन्ग स्टैंडिंग स्ट्रेटेजिक और नेशनल सिक्योरिटी कंसर्न था उसको एड्रेस करने के लिए भी बोला गया है कि किस तरह से मतलब डोमेस्टिक प्रोक्योरमेंट को काफ़ी ज़्यादा भाव देने वाले हैं। तो ये सारी चीज़ें इन्होंने डिस्कस किया है। इन्होंने स्टार्ट में यही चीज़ बताया है कि अगर पुराने सालों में देखा जाए तो इंडिया को माना जाता था कि वर्ल्ड का लार्जेस्ट आर्म्स इंपोर्टर है और around 12 percent of global arms एक तरह से इंपोर्ट करता था एक समय पर। पर अगर अभी प्रेजेंट सिनेरियो में देखा जाए 2018-2019 में सऊदी अरेबिया ने एक तरह से रिप्लेस कर दिया है फर्स्ट पोजीशन पे और अब इंडिया जो है, इंडिया में अभी भी 9 परसेंट ऑफ ग्लोबल इंपोर्ट्स एक तरह से किया जाता है। तो ये देख सकते हैं हमें हमें कि हमारा मैक्सिमम जो अगर देखा जाए आर्म्स जो है वो बाहर आ रहा था, बाहर से ही नाइन परसेंट के आसपास अगर देखा जाए ग्लोबल इंपोर्ट का नाइन परसेंट। तो यह ये पहली चीज़ तो क्या करेगा, जो हमारा इंपोर्ट जो डिफेंस इंपोर्ट बजट है उसको कम करने का काम करेगा पहली चीज़। और यहाँ पे इन्होंने मतलब डिस्कस और भी चीज़ें की हैं कि किस तरह से कोविड नाइन्टीन जो है उसने सप्लाई चेन को डिस्टर्ब किया है हर एक सेक्टर में, मतलब सिविल हो या डिफेंस हो, हर एक सेक्टर में। तो यहाँ पे इस यह जो पर्टिकुलर एक तरह से मूवमेंट है और जो पॉलिसी है कि सेल्फ रिलायंस सेल्फ रिलायंट बनने का, आत्मनिर्भर बनने का, तो यहाँ पे ये एक अच्छी पॉलिसी इन्होंने बताई है और इन्होंने बहुत सारे पॉजिटिव पॉजिटिव पॉइंट्स ही एक तरह से यहाँ पे इन्होंने डिस्कस किया है। तो यहाँ पे जो सबसे पहली चीज़ इन्होंने बताया कि जो सीडीएस बन गया है, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जो बन गए हैं हमारे, तो उससे होगा क्या कि जो भी इंडिजिनस इक्विपमेंट का एक तरह से अगर इनकलकेशन होता है या फिर उसको इंडक्ट करने की बात आती है तो उसमें ये एक कंड्यूसिव एनवायरनमेंट देने वाला है। इसके अलावा हमें पता है कि डिफेंस प्रोक्योरमेंट प्रोसीजर डीपीपी 2020 भी आने वाला है और ये फॉर्मुलेशन में है, तो हो सकता है कि हमें इसमें बहुत सारे चेंजेस भी मिल जाए अपने डिफेंस से रिलेटेड। इसके अलावा जो नेक्स्ट पॉइंट इन्होंने बताया है कि अगर आप नोटिस करोगे तो जो निगेटिव इंपोर्ट लिस्ट की बात कही गई है, इससे हो गया क्या कि जो भी इंडियन मैन्युफैक्चरर्स हैं उनको एक तरह से हेल्प मिलने वाली है और उनके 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 पास ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ आएगी। इसके अलावा जो बजट प्रोक्योरमेंट बताई गई है डोमेस्टिक कैपिटल प्रोक्योरमेंट्स के लिए, तो ये भी एक अच्छा मूव है। इससे हो गया क्या कि जो भी डिफेंस मैन्युफैक्चरर्स हैं उनको एक कंड्यूसिव एनवायरनमेंट मिलने वाला है। और आगे इन्होंने वही चीज़ बताई है, डिस्कस की है कि बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स और सब सिस्टम हैं जो कि एक तरह से फंसे हुए हैं इंडक्शन में, अभी उनको एक तरह से बहुत सारे हर्डल्स को वो फेस कर रहे हैं इंडक्शन में। और क्यों इंडक्शन में फेस करें? क्योंकि हमारे पास और भी ऑप्शंस है फॉरेन कॉम्पिटिटर्स के द्वारा। मतलब जैसे फॉर एग्जांपल अगर देखा जाए तो लाइट कॉम्बैक्ट हेलीकॉप्टर है, तो ये हमारे पास, हम लोगों के पास भी कैपेबिलिटी है बनाने की, पर मैक्सिमम क्या करते हैं हम लोग फॉरेन जो भी कॉम्पिटिशन है जैसे यूएसए हो गया या यूके हो गया, तो उनसे हम लोग प्रोक्योर करने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे वही सारी चीज़ें कि यह जो पर्टिकुलर जो एक तरह से हर्डल था इसको भी एक तरह से नोटिस मतलब सॉल्व करने का काम यहाँ पे करने वाला है यह जो पर्टिकुलर सेल्फ रिलायंस का जो एक तरह से पॉलिसी है। अब यहाँ पे इन्होंने आगे भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे डिस्कस की है कि अगर देखा जाए तो आ, मतलब आ, जो भी डिफेंस एक्विजिशन प्रपोजल्स हैं तो उसमें बहुत सारा पैसा लगता है, ये हमें पता ही है। और मैक्सिमम जो चीज़ें हैं एक तरह से देखा जाए तो वो अर्ली स्टेज में ही है प्रोसेसिंग के। अराउंड देखिए यहाँ पे मतलब four trillion dollar, four trillion rupees फंसा हुआ है। तो वही है कि इन सब चीज़ों को भी एक पुश मिलने वाला है, क्योंकि सीडीएस जो है वो ट्राई सर्विस एंगल से सोचेगा और वो सोच के फिर क्या करेंगे, ऑब्वियसली जो भी चीज़ें हैं उसको फास्ट करेंगे, मतलब एक तरह से एक्सेलरेट करने का काम करेंगे। अब यहाँ पे ये तो पर्टिकुलर स्टेप हो गया जो उन्होंने सेल्फ रिलायंस के बारे में बताया और डोमेस्टिक प्रोक्योरमेंट के बारे में बताया, साथ के साथ निगेटिव लिस्ट ऑफ इंपोर्ट के बारे में बताया। इसके आगे जो उन्होंने पॉइंट उठाया है वो है कि किस तरह से डिसीजन लिया गया है ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड को कॉर्पोरेट, कॉर्पोरेटाइज करने का। तो ये भी एक अच्छा एक तरह से स्टेप है और ये काफ़ी टाइम से ओवरड्यू भी था। अब यहाँ पे उन्होंने बताया कि कॉर्पोरेटाइजेशन से क्या-क्या बेनिफिट मिलने वाला है, तो पब्लिक लिस्टिंग हो जाएगा बहुत सारी यूनिट का और एक तरह से ट्रांसपेरेंसी भी बहुत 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 आ जाएगी। तो ऑब्वियसली ट्रांसपेरेंसी आएगी तो इन्वेस्टमेंट भी बढ़ेगा, बहुत सारे प्राइवेट मतलब वो आएंगे, इन्वेस्टर्स आएंगे जो इस पर्टिकुलर चीज़ में इन्वेस्ट करने का काम करेंगे। बस वही है कि यहाँ पे इन्होंने एक चीज़ इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ बताया है कि ये जो मतलब सेल्फ रिलायंस का जो कॉन्सेप्ट है, ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा ही ओवर जेलस हो जाएंगे इस, इस पर्टिकुलर चीज़ है कि हम लोग सभी कुछ हम लोग खुद ही बनाने लगेंगे, ऐसा नहीं है। जो भी हम लोग इंपोर्ट करते हैं कटिंग एज मिलिट्री टेक्नोलॉजी उसके साथ को एग्जिस्ट करेगा जो हमारा एक तरह से डोमेस्टिक प्रोक्योरमेंट होगा और साथ के साथ डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग होगा। तो ये चीज़ यहाँ पे उन्होंने बोली है। इसके अलावा उन्होंने हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है कि किस तरह से जो भी डिफेंस प्लानर हैं वो एक रियलिस्टिक स्पेसिफिकेशन को फॉलो अप करने वाले हैं, जिससे जो भी हमें वेपन्स लेने की बात आएगी तो हमारे पास बहुत मैक्सिमम बहुत सारे ऑप्शंस रहेंगे, बहुत सारे वेपन मैन्युफैक्चरर्स रहेंगे, तो वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाएगी। इसके बाद उन्होंने ये चीज़ तो इंपॉर्टेंट बताई दी और इससे होगा क्या कि हम हमें ऑब्वियसली ज़्यादा पैसा खर्च नहीं करना पड़ेगा जो भी कटिंग एज वो हम लोग टेक्नोलॉजी लेने वाले हैं। इसके अलावा यहाँ पे बताया कि एफडीआई का भी इंपैक्ट इन्होंने बताया कि किस तरह से हमें बताया कि डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग में जो ऑटोमेटिक रूट के थ्रू 49% से बढ़ाकर 74% कर दिया गया है लिमिट को। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ होगा, क्यों? क्योंकि इससे होगा क्या कि फॉरेन और जो इंडियन कंपनीज है वो एक साथ मिलकर और भी ज़्यादा डेवलपमेंट का काम करेंगी और इससे ऑब्वियसली हमें फ़ायदा ही होने वाला है, क्योंकि ऑब्वियसली यहाँ पे भी मैन्युफैक्चरिंग बढ़ेगी तो इससे एम्प्लॉयमेंट भी जनरेशन होगा और हमारा पैसा भी बचेगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है। उसके बाद यहाँ पे इन्होंने एक पॉइंट बताया है कि defence research and development organisation जो हमारा एक तरह से आ, काम करता है वो डेवलप करने का काम करता है जो भी डिफेंस टेक्नोलॉजीज हैं। तो यहाँ पे ज़रूरी है कि इनका इनका जो रोल है इसको भी एक तरह से चेंज करने की ज़रूरत है, क्योंकि जो भी प्राइवेट इंडस्ट्री अगर इस पर्टिकुलर फील्ड में आती है तो वो हो सकता है कि इनके साथ इस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के साथ वो कॉन्फ्लिक्ट एक का इंटरेस्ट बन सकता है। तो ऑब्वियसली यहाँ पे ज़रूरत है कि वो चेंजेस करें। अब लास्ट पॉइंट जो इन्होंने यहाँ पे बताया है वो है कि of the key components of any major reform, कोई भी मेजर रिफॉर्म के जो की कंपोनेंट्स होते हैं वो है मनी, मेथड एंड माइंडसेट। और यहाँ पे इन्होंने बताया कि माइंडसेट जो है सबसे क्रिटिकल होता है और सबसे इंट्रैक्टेबल होता है। और यहाँ पे वही चीज़ बताई है कि it takes a crisis to change it. अब माइंडसेट को हम लोग अचानक से चेंज नहीं कर सकते, एक क्राइसिस ही चेंज कर सकता है। और हमें पता है कि जो पैंडेमिक हम लोग फेस कर रहे हैं वो एक क्राइसिस सिचुएशन ही है। तो इस क्राइसिस सिचुएशन में यह जो पर्टिकुलर सेल्फ रिलायंस का आया है कॉन्सेप्ट, मतलब हर एक सेक्टर में और इवन डिफेंस सेक्टर में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और आगे चल के हम लोगों को बहुत ज़्यादा यील्ड देने वाला है।
तो दो बड़े आर्टिकल्स के बाद और एडिटोरियल्स के बाद दो छोटू एडिटोरियल रहते हैं हिंदू में, तो इसको हम लोग डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला जो छोटू एडिटोरियल है वह है वर्किंग सेफली। तो यहाँ पे इन्होंने वही चीज़ बताया है कि हमें पता है कि ऑलरेडी बहुत सारे जो कंपनीज खुल गए हैं और बहुत सारे इंडस्ट्रीज खुल गए हैं, वहाँ पर पता है कि फिफ्टी परसेंट या थर्टी थ्री परसेंट के आसपास ही स्टाफ एक तरह से काम कर रहे हैं। तो यहाँ पे वही चीज़ ज़रूरी है कि एम्प्लॉयर्स जो हैं उनको ज़रूरत है या जो रिड्यूस्ड अटेंडेंस है इसका जो इंपॉर्टेंस है इसको समझने के लिए, और साथ के साथ जो भी स्टाफ एक तरह से वहाँ पर पहुँच रहे हैं तो उनको स्टाफ प्रोटेक्शन प्रोवाइड करने के लिए। तो यहाँ पे वही चीज़ इन्होंने बताई है कि हम देख, देख सकते हैं कि जो इकोनॉमिक प्रोडक्शन है लॉकडाउन खत्म होने के बाद जो भी पार्शियली हटाया गया है वो एक तरह से अचानक से अभी पीक नहीं किया है, और इस कारण से हम लोग जो है एक तरह से फेस कर रहे हैं एक, एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी चैलेंज को। तो इस पर्टिकुलर सिनेरियो में होता क्या है कि अगर जो हमारा प्रोडक्शन है वो पीक नहीं कर रहा होता तो हम लोग मैक्सिमम वर्कफोर्स को बुलाने का कोशिश करते हैं या फिर जो भी वर्कफोर्स एग्जिस्ट करता है उनसे और भी ज़्यादा काम करवाने का कोशिश करते हैं। पर वही है कि यहाँ पे जो राइटर है उन्होंने यही चीज़ बोलने की कोशिश की है कि यह जो पर्टिकुलर मतलब थिंकिंग है यह कोशिश करना चाहिए जो भी एम्प्लॉयर्स हैं उसको अवॉइड करने की। और यहाँ पे उन्होंने फिर वही चीज़ बताया है कि किस तरह से अभी ज़रूरत क्या है। तो अभी ज़रूरत है कि जो भी गाइडलाइंस हम लोग अगर जो भी क-, बहुत सारी कंट्रीज़ में इशू किया गया है, किस तरह से वर्क प्लेस को सेफ रखा जाए और किस तरह से जो भी वर्कर्स आ रहे हैं उनको एक तरह से सेफ रखा जाए, तो उसको फॉलो करने की ज़रूरत है। और यहाँ पे वही चीज़ बताया है इन्होंने कि किस तरह से हमारी जो हेल्थ मिनिस्ट्री है उन्होंने एक मैनुअल दिया है कि कौन से प्रिवेंटिव मेजर्स को लिया जा सकता है जिससे जो भी वर्क प्लेसेज है उसको सेफ रखा जा सके और साथ के साथ जो भी स्टाफ है उनके अंदर एक बिहेवियरल चेंज का जो चीज़ है उसको इंप्लीमेंट किया जा सके। अब अगर देखिएगा तो इनिशियली अगर जो, जो भी चीज़ें इंप्लीमेंट करना है वो बहुत ही ज़्यादा लिटिल एक्सपेंडिचर लगती हैं। अब फॉर एग्जाम्पल अगर फिजिकल डिस्टेंसिंग का नॉर्म है जो वन मीटर का है तो उसमें वो इंप्लीमेंट करने में कोई पैसा नहीं लगता। इसके अलावा जो फेस मास्क का यूज़ है और उसके बाद, अ, अ, मतलब फ्रिक्वेंट हैंड वॉशिंग और इवन रेस्पिरेटरी एटिकेट्स जैसे थूकना वूकना से रिलेटेड हो गया या सांस लेने से चीज़ हो गई, छींकने से रिलेटेड हो गया, और इसके अलावा सैनिटाइजिंग कॉन्टैक्ट सर्फेसेज और सेल्फ मॉनिटरिंग ऑफ हेल्थ, तो ये सारी चीज़ें ज़्यादा इसमें एक्सपेंडिचर नहीं लगता है। तो ये अगर सही से इंप्लीमेंट किया जाए तो फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस जो है कोविड नाइन्टीन का वो हम लोग एक तरह से अच्छे से इंप्लीमेंट कर पाएंगे। अब यहाँ पे वही चीज़ बताया है कि यह जो पर्टिकुलर चीज़ें हैं ये तो पहली चीज़ हो गई फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस। इसके अलावा क्या चीज़ें हैं कि नज करने की भी ज़रूरत है। नज कैसे किया जा सकता है जो भी स्टाफ हैं और एम्प्लॉयर्स को, तो कम्युनिकेशन के थ्रू। इसके अलावा free provisioning of mask and sanitising material, मतलब ये फ्री में प्रोवाइड करेंगे मास्क और सैनिटाइजिंग तो ऑब्वियसली किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी उसको पहनने में, ऑब्वियसली पेड रहता है तो वो लोग थोड़ा एक तरह से हिचक सकते हैं। इसके अलावा ऑर्गेनाइजिंग ऑफिस स्पेस सुटेबिलिटी, तो यहाँ पे वही चीज़ है कि ऐसा नहीं है कि एकदम क्लोज्ड एरियाज में लोगों से काम करवाया जाए, थोड़े ओपन एरियाज में काम करवाया जाए तो उससे भी बेसिक एक जो है इंपॉर्टेंट, अ, मतलब फीचर रहेगा। अब यहाँ पे उन्होंने एक चीज़ बताया है कि ये जो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने बोला था कि दो गज का डिस्टेंस या सिक्स फीट का डिस्टेंस जो मेंटेन करने की बात कही है, तो ये थोड़ा, थोड़ा डिफिकल्ट हो सकता है उन सारे एरियाज में जहाँ पे स्पेस की कमी है या फिर डेंसिटी ऑफ वर्कर जो है वो काफ़ी ज़्यादा है। तो यहाँ पे ये चीज़ एक पॉइंट उठाई उन्होंने। तो इसी रीजन से अगर देखा जाए जो फिफ्टी परसेंट एक तरह से बताया गया है कि फिफ्टी परसेंट लिमिट मेंटेन किया जाए स्टाफ्स का और स्पेसिफाइड सेक्टर में या फिर थर्टी थ्री परसेंट, तो ये काफ़ी अच्छा मूव है क्योंकि मैक्सिमम अगर आप देखिएगा तो जो, अ, मिनिमम डिस्टेंस को एक तरह से मेंटेन करने की बात कही गई है वो थोड़ा डिफिकल्ट हो सकता है उन सारे एरियाज में जैसे पुअरली वेंटिलेटेड हो या फिर क्लोज्ड इन्वायरमेंट हो। तो इससे होगा क्या कि वायरस फैलने के और भी ज़्यादा चांसेस बढ़ सकते हैं। अब इसका एग्जाम्पल इन्होंने चेन्नई का होलसेल मार्केट जो बताया है, जो हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। अब ये जो मार्केट है इसका नाम आप बताइए, क्योंकि मैंने आपको बहुत बार नाम आपको ये बताया हुआ है। तो आप अगर अब यहाँ तक वीडियो देख लिया है आपने तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर नाम बताएं। अब यहाँ पे आगे इन्होंने यही चीज़ बताई है कि सेंटर ने बहुत सारे प्रोटोकॉल भी सेट किए हुए हैं सिम्टोमेटिक केसेस के केस में कि किस तरह से अगर कोई भी ऑफिस में अगर पाया जाता है तो उसको तुरंत क्लोज कर दिया जाएगा, दो दिन के दो दिन के लिए क्लोज कर दिया जाएगा। फिर उसके बाद जो लोग भी पॉजिटिव होंगे उनको एक तरह से क्वारंटीन किया जाएगा और जो उनके क्लोज कॉन्टैक्ट्स होंगे उनको भी क्वारंटीन किया जाएगा। इसके अलावा बहुत सारे ऑफिस में आरोग्य सेतु ऐप के इंप्लीमेंटेशन की बात भी कही गई है कि उनको मैंडेटरी होगा डाउनलोड करना। ये सब चीज़ें तो हो गई। अब इसके अलावा फिर बताया है कि अगर देखा जाए जो ये पर्टिकुलर अगर प्रेजेंट सिनेरियो देखिएगा पैंडेमिक का, तो हमें ज़रूरत क्या है, ज़रूरत है कि जो भी इकोनॉमिक एक्टिविटी है उसको एक तरह से ग्रेजुअली रिज्यूम किया जाए और मल्टीपल सेक्टर्स में किया जाए, जिससे होगा क्या कि आ, मतलब ऑब्वियसली वो आगे वो सेक्टर्स एक तरह से रिज्यूम होंगे तो ऑब्वियसली उसमें प्रोडक्शन बढ़ेगा। और फिर इसके अलावा क्या कौन से कौन से सेक्टर्स हो जाएंगे, जैसे कंस्ट्रक्शन हो गया या फूड टेक अवेज हो गया, तो ये सारी चीज़ें जो है देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा नेसेसिटी है और इसमें ज़रूरत है कि एक प्रॉपर इंटरवेंशन भी किया जाए वर्क प्लेस में। और जिससे होगा क्या कि ऑब्वियसली वहाँ वहाँ पे एक कंड्यूसिव एनवायरनमेंट होगा तो लोग काम करना भी पसंद करेंगे। और यह जो इंटरवेंशन है ये वॉलंटरी होना चाहिए और लीस्ट कॉस्ट पे होना चाहिए। तो लीस्ट कॉस्ट तो हम लोगों ने ऊपर डिस्कस कर लिया गया और यहाँ पे वॉलंटरी की बात कही गई है कि एम्प्लॉयर्स को ज़्यादा फोर्स करने की भी जरूरत नहीं है। और इसके अलावा यहाँ पे बोला है कि अगर देखते हैं ऐसा कि माउंटिंग केसेस हो जाता है तो फिर वही है कि हमें हो सकता है कि वापस से लॉकडाउन वापस से इंप्लीमेंट करना पड़े। तो वही है कि ज़रूरत अभी ये है कि जो भी हमारा सिनेरियो है उसको एक तरह से असेस किया जाए और मिनिमलिस्टिक अप्रोच को इंप्लीमेंट करके आगे बढ़ा जाए। इसके बाद जो नेक्स्ट एडिटोरियल है वो है a hole in the whole. तो इसमें बेसिकली इन्होंने हेल्थ केयर सर्विसेज का इंपॉर्टेंस बताया है और बताया है कि अभी जो पैंडेमिक अगर देखा देखोगे आप तो उसमें हेल्थ केयर सर्विसेज जो है वो काफ़ी ज़्यादा ओवरवेलम हो गए हैं सिर्फ पैंडेमिक से ही। तो इसके केस में क्या होता है, देखिए लॉकडाउन अगर लगा है तो लॉकडाउन इंसानों पर लगा है ना कि डिजीज़ पे लगा है। तो जो लोग अभी ऑलरेडी जिनको हार्ट डिजीजेज हैं या फिर और भी रेस्पिरेटरी डिजीजेज हैं या फिर वो कोई और पर्टिकुलर चीज़ों से एक तरह से सफ़र कर रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल डिप्रेशन हो गया या फिर और भी चीज़ें जिनको सर्जरी की ज़रूरत है, तो उन सब लोगों को किस तरह से हैंडल किया जाए। तो अब इन्होंने वही चीज़ बताई है कि अगर आप प्रेजेंट सिनेरियो देखिएगा तो इसमें क्या है कि मैक्सिमम जो हेल्थ केयर है वो पैंडेमिक वाले लोगों को ही प्रोवाइड किया जा रहा है और जो भी बाकी हेल्थ केयर है वो एक तरह से बैक सीट ले लिया है। तो यहाँ पे इन्होंने यही चीज़ बताई है कि यह हमें ज़रूरत है कि दोनों को बैलेंस आउट करने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है, जिससे हम ऐसा ना हो जाए कि पैंडेमिक से कम डेथ हो और बाकी जो डिजीजेस हैं उससे ज़्यादा डेथ्स हो जाए। तो यही चीज़ यहाँ पे इन्होंने बताई है और यहाँ पे इन्होंने वही चीज़ डिस्कस किया है कि किस तरह से लॉकडाउन जो है वो फेजेस टू फेजेस आगे बढ़ता चला गया और मैक्सिमम जो हमारे हेल्थ केयर के रिसोर्सेज हैं most part of the country में वो कोविड नाइन्टीन एफर्ट में ही एक तरह से लगे रहे और जो नॉर्मल हेल्थ केयर सर्विसेज होते थे उनको एक तरह से सस्पेंडेड एनिमेशन में चल रहा है पूरा पिछले दो मंथ से। अब यहाँ पे इन्होंने कौन सी एक और चीज़ बताई है कि एक जो डिफिकल्टी फेस कर रहे हैं लोग वो है कि ऑब्वियसली मूवमेंट नहीं हो पा रहा है और लॉकडाउन में क्या है कि एक एक जगह से दूसरी जगह जाना थोड़ा मुश्किल हो गया है जिनके पास प्राइवेट व्हीकल नहीं है। तो उस केस में ये भी चीज़ है कि जो भी जिनको भी जो भी नॉर्मल हेल्थ केयर सर्विसेज चाहिए वो एक तरह से वो एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं और मैक्सिमम जो भी फोकस है वही है कि वो टेस्टिंग के ऊपर चल रहा है और किस तरह से जो लोग भी एक तरह से फेस कर रहे हैं पॉजिटिव, पॉजिटिव केसेस हो रहे हैं तो उनको हैंडल करने की बात ही अभी देखा जा, देखी जा रही है। फिर आगे यहाँ पे उन्होंने वही बताया है कि किस तरह से हमें बैलेंस करने की ज़रूरत है जो भी डिफरेंट रिक्वायरमेंट है हेल्थ केयर के साथ में, उसके साथ ही हम लोग को जो कोविड नाइन्टीन है उसको भी फाइट करने की ज़रूरत है। और यहाँ पे वही चीज़ बोला है कि बल्क ऑफ पॉपुलेशन जो है वो हैम्पर हो गए हैं क्योंकि पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन अवेलेबल नहीं हो पाया है इस कारण से। तो यहाँ पे इन्होंने एक रिपोर्ट को एक साइट किया है जो कि नेशनल हेल्थ मिशन द्वारा डेटा रिलीज किया है। तो इसमें वही बताया गया कि लेस देन नॉर्मल कवरेज हुआ है बाकी एरियाज में। कौन से कौन से एरियाज में, तो नॉर्मल एरियाज जैसे इम्यूनाइजेशन हो गया या इंस्टीट्यूशनल डिलीवरीज हो गई या फिर डिले और failure in delivering life saving drugs to person with H I V, tuberculosis, inability to offer support for chronic conditions. तो ये सारी चीज़ें अगर देखिएगा तो ये नॉर्मल कंडीशन, नॉर्मल एक तरह से सिनेरियो है। और अभी क्या है, फोकस हमारा पैंडेमिक के ऊपर में। तो यहाँ पे वही चीज़ है कि यहाँ पे इन्होंने बैलेंस आउट करने की बात कही है। और यहाँ पे आगे इन्होंने वही बोला है कि अगर देखा जाए तो जो फाइनेंस मिनिस्टर ने अनाउंसमेंट किया था बीस लाख करोड़ का पैकेज, तो इसमें इन्होंने हेल्थ एलोकेशन के ऊपर भी बात किया है और ये एक welcome step है। पर वही है कि हमें ज़रूरत है कि यह जो मनी है इसको सही से इस्तेमाल किया जाए और यह मनी के अलावा भी हमें ज़रूरत है कि हमारा विल भी ऐसा होना चाहिए कि हम बैलेंस आउट करने की कोशिश करें। अब यहाँ पे वही चीज़ इन्होंने एंड में वही चीज़ बोला है कि गवर्नमेंट को इंश्योर करने की ज़रूरत है कि कंट्री का जो मल्टी लेयर्ड हेल्थ सिस्टम है इसको सैक्रिफाइस ना किया जाए सिर्फ एक वायरस के लिए और रादर देन पूरा अटेंशन दिया जाए बाकी, बाकी जो बीमारियां हैं उसके ऊपर भी। अब इसके बाद जो एडिटोरियल है ये भी आज का एक तरह से मोस्ट इंपॉर्टेंट एडिटोरियल हो जाता है। तो यह पर्टिकुलर इसका टाइटल है how public health boosts and economy. तो यहाँ पे इन्होंने बताया है कि किस तरह से पब्लिक हेल्थ में अगर इन्वेस्टमेंट किया जाए तो इससे इकोनॉमी भी बूस्ट हो सकता है। तो यहाँ पे यही चीज़ एक तरह से आप समझ सकते हैं कि ये कितना इंपॉर्टेंट आर्टिकल हो जाता है प्रेजेंट सिनेरियो में। और यहाँ पे वही चीज़ बताई है कि एक स्ट्रॉन्ग हेल्थ सिस्टम अगर होता है किसी भी कंट्री के पास तो उनके पास एक अपॉर्चुनिटी होता है कि वो बेटर आउटकम एक तरह से लीड कर सकते हैं on in the front of on the front of economic growth front. ठीक है, तो यहाँ ये समझ सकते हैं कि अगर किसी भी कंट्री का हेल्थ सिस्टम अगर स्ट्रांग बना दिया जाए तो उसका इकोनॉमिक ग्रोथ भी बहुत ज़्यादा अच्छे से हो सकता है। अब यहाँ पे इन्होंने स्टार्ट वैसे ही किया है, एक बहुत अच्छा, बहुत अच्छी लाइन से स्टार्ट किया है, इसको आप यूज भी कर सकते हैं मेंस के आंसर राइटिंग में कि when public health sneezes the economy catches cold. तो ये बहुत अच्छी चीज़ इन्होंने बताई कि अगर पब्लिक हेल्थ किसी भी कंट्री का खराब हो जाता है तो उसके इकोनॉमी में भी उसका बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है। इसका कहने का यही मतलब हुआ। अब यहाँ पे इन्होंने वही आई एम एफ का जो कोट है एक तरह से बताया है कि किस तरह से यह जो प्रेजेंट सिनेरियो है यह एक देखा जाए तो ये वर्स्ट डाउनटर्न है since great depression. Great depression के बाद सबसे ज़्यादा खराब हालत अभी हुई है। और इंडियन इकोनॉमी का अगर देखा जाए तो वो मतलब इंडियन इकोनॉमी तो ऑलरेडी जूझ रहा था और उसकी, उसके ऊपर और भी ज़्यादा इफेक्ट्स पड़ी है। अब यहाँ पे इन्होंने आगे जो चीज़ें बताई है कि यह जो हमें, हमें ट्वेंटी लाख करोड़ का जो पैकेज दिया गया है और इसमें अनाउंस किया गया है कि प्रपोजल दिया गया है कि किस तरह से फ्यूचर जो पैंडेमिक्स हैं उसको प्रिवेंट और रिस्पॉन्ड किया जाएगा, तो ये एक अच्छा एक तरह से मूव है। और यहाँ पे इन्होंने बताया कि क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड की गई हैं, तो जैसे strengthening of health and wellness centres, इसके अलावा establishment of infectious disease hospital blocks in all districts. अब हर डिस्ट्रिक्ट में होगा तो एक तरह से हम देख सकते हैं कि लोकल लेवल पे बहुत ज़्यादा फायदा, फायदेमंद होगा ये। इसके अलावा लेबोरेटरी नेटवर्क को बढ़ाने की बात कही गई है और वन हेल्थ रिसर्च के बारे में भी बात कही गई है जो कौन से चीज़ों पे, तो जूटोनिक डिजीजेस के ऊपर में। अब ये जो वन हेल्थ का कॉन्सेप्ट है ये मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है पहले ही और मेरे ख्याल से आपको याद होगा। अगर आपको याद हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और नहीं याद है तो आप गूगल करके बताइए। अब यहाँ पे इन्होंने वही चीज़ बताई है कि ये जो स्टेप्स लिया गया एक तरह से एक लिमिटेड, ये जो स्टेप्स अभी प्रेजेंट वाला लिया गया है एक लिमिटेड रिस्पॉन्स ही है जो भी हम लोग प्रेजेंट इन्फेक्शियस आउटब्रेक को झेल रहे हैं, तो और भी ज़्यादा स्टेप्स लेने की ज़रूरत है। अब यहाँ पे इन्होंने बताया है कि आगे डिस्कशन किया है कि किस तरह से साउदर्न स्टेट्स को अगर आप देखिएगा तो <laughs> वहाँ का जो हेल्थ सिस्टम है वो काफ़ी ज़्यादा एक अच्छा अच्छी सिचुएशन में काफ़ी इफिशिएंट और इक्विटेबल एक तरह से हेल्थ सिस्टम माना माना जा सकता है। और इन्हीं कारणों से उन्होंने अगर अगर आप देखिएगा तो जो भी कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक है उसको काफ़ी अच्छे तरीके से उन्होंने हैंडल किया है। और अगर और भी कोई अगर चीज़ें होती हैं या कोई पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी होती है तो उसके लिए भी उनके पास एक बेस्ट डिफेंस बना हुआ है। फिर यहाँ पे आगे इन्होंने यही बताया है कि अगर कोई भी एरिया का वीक हेल्थ सिस्टम होता है तो एक तरह से हम समझ सकते हैं कि वह पर्टिकुलर जो एरिया है वो अच्छे तरीके से फंक्शन नहीं कर पाएगा और वो कैपेसिटी भी एक तरह से फ्यूचर में जनरेट नहीं कर पाएगा अगर कोई पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी को वो फेस करते हैं। अब यहाँ पे आगे इन्होंने बताया है कि बहुत सारे एसेंशियल डिमांड्स हैं ऑलरेडी हेल्थ सिस्टम के ऊपर में और उनको मीट करना भी ज़रूरी है। अब वही है कि प्रेजेंट सिनेरियो में देख सकते हैं कि जो भी मैक्सिमम जो हेल्थ सिस्टम है वो फोकस कर रहा है कोविड नाइन्टीन पे। ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है इसको कि किस तरह से मैटरनल हेल्थ और चाइल्ड हेल्थ को एक तरह से दरकिनार किया जा रहा है। इसके अलावा जो भी अदर इन्फेक्शियस डिजीजेज हैं या कम्युनिकेबल डिजीजेज हैं उसको भी ज़्यादा उसके ऊपर फोकस नहीं किया जा रहा है। तो यहाँ पे वही चीज़ है हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है कि बैलेंस आउट करने की बात है यहाँ पे। अब यहाँ पे इन्होंने बताया है कि क्या अभी ज़रूरत है, क्या हमारी नीड है अभी, तो एडिक्वेट इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत है जो भी हेल्थ सेक्टर में। और इससे बेनिफिट क्या होगा, तो इससे बेनिफिट ये होगा कि एक तरह से यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज बनाया जा सकेगा और जो भी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं उसको भी मीट किया जा सकेगा। और साथ के साथ जो हेल्थ और इकोनॉमी के बीच में जो सिनर्जी है उसको भी एक तरह से बेनिफिशियल तौर पे बनाया जा सकेगा और एक, एक दोनों को सपोर्टिव एक रोल जो है उनके बीच में इंटरलिंकिंग करने का भी काम किया जा सकेगा। अब यहाँ पे इन्होंने आगे जो चीज़ बताई है कि हम जानते हैं कि फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन जो है वो रिपोर्ट बना रहा है और वो एग्जामिन कर रहा है कि किस तरह से हम पब्लिक फाइनेंसिंग को इंक्रीज कर सकते हैं हेल्थ केयर सेक्टर में। तो एक तरह से वो फ्रेम करने की कोशिश कर रहा है। तो ये एक हो सकता है कि आगे चल के बहुत अच्छा मूव हो जाए। और यहाँ पे हम मतलब देख सकते हैं कि क्या जो डिसीजन लेने की कोशिश कर रहा है फाइनेंस कमीशन कि अगर देखा जाए तो इनका जो डिसीजन होगा या इनका जो रिपोर्ट होगा वो बहुत ही क्रिटिकल हो जाएगा और बहुत एक कैटलिस्ट की तरह काम करेगा, जिससे हो सकता है कि हमारा जो नेशनल हेल्थ है वो सुधर जाए। अब यहाँ पे क्या वो स्टेप ले सकते हैं, तो ऑब्वियसली स्टेप ये ले सकते हैं कि हो सकता है कि वो स्टेट को बोले कि अगर कोई पर्टिकुलर स्टेट है जो हेल्थ केयर सेक्टर में इतना इन्वेस्ट कर रहा है तो उसको और भी ज़्यादा एक्स्ट्रा जो है सेंटर पैसा दे सकता है या फिर और भी सेंटर और भी बहुत सारे रिलैक्सेशन दे सकता है। तो ऑब्वियसली हर कोई हेल्थ को एक तरह से ये नज की तरह काम करेगा और वो क्या करेंगे कि जो भी पब्लिक हेल्थ है उसमें इन्वेस्ट करने की कोशिश करेंगे। अब इसके बाद इन्होंने जो डिस्कशन किया है वो नॉट अ कॉस्ट डिजीज के ऊपर में डिस्कशन किया है। तो ये जो कॉस्ट डिजीज का कॉन्सेप्ट है ये एक बहुत ही रिनाउंड और इन्फ्लुएंशियल एक इकोनॉमिस्ट हैं उन मॉडर्न टाइम के, उनको उनको उनका ही ये दिया हुआ टर्म है कॉस्ट डिजीज, और ये उनका नाम है विलियम बाउमल, ठीक है। तो ये बाउमल, विलियम बाउमल जो है इन्होंने बोला था कि कॉस्ट डिजीज क्या होता है। तो कॉस्ट डिजीज बेसिकली होता है कि जहाँ पे कॉस्ट का एक तरह से अगर देखा जाए तो राइज जो है वो मतलब अनकंट्रोलेबल हो जाता है। तो इसमें होता क्या है कि जो भी वैल्यू ऑफ सर्विसेज रेंडर होती हैं या दिए जाते हैं तो वो भी वो उसका मतलब देखा जाए तो वो भी बढ़ती चली जाती हैं, आउटपेस कर जाता है जो कॉस्ट राइज है। अगर कम सर्विसेज मिलेंगे तो ऑब्वियसली मतलब जो कॉस्ट है वो बढ़ते चला जाएगा। और यहाँ पे वही इन्होंने फिर आगे डिस्कस किया है कि यह लेस रिवॉर्डिंग हो जाएगा अगर देखा जाए तो जो भी हम इन्वेस्टमेंट करते हैं industrial engines of economic growth में। अब यहाँ कहने का मतलब यही चीज़ हो गया कि अगर आप हेल्थ केयर में अगर आप ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करेंगे तो इसको इन्होंने हेल्थ केयर को कॉस्ट डिजीज से एक तरह से किया है, तो वहाँ पे इन्वेस्टमेंट करेंगे भी ज़्यादा तो सर्विसेज अगर इंप्रूव भी होती हैं तो भी उसका कॉस्ट बढ़ते चला जाएगा और हमें ज़्यादा रिवॉर्ड नहीं मिलेगा। हमें ज़्यादा रिवॉर्ड किससे मिलेगा, तो जो industrial engine of economic growth है उसमें इन्वेस्ट करके। तो इन्होंने एक तरह से बोला है कि हेल्थ केयर में इन्वेस्टमेंट वो ज़्यादा फायदेमंद नहीं होगा रादर देन इंडस्ट्रियल एरियाज में। तो यहाँ पे वही चीज़ बताई है कि अगर देखा, अब इन्होंने एग्जाम्पल भी बहुत अच्छे से बताया है राइटर ने कि अगर देखा जाए तो अगर आप जो भी इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्रीज हैं वहाँ देखिएगा तो हेल्थ केयर जो है वो काफ़ी ज़्यादा महँगा होता है। और हमें पता है कि अगर आप यूएसए और यूके में देखेंगे तो वो गवर्नमेंट ही पे करती है एक तरह से, या फिर इंश्योरेंस होता है उनके पास। और अगर कोई किसी भी इंसान के पास इंश्योरेंस नहीं होता तो उनके पास इलाज करना कराने का भी कराना अगर देखिएगा तो काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट होता है। तो यहाँ पे वही चीज़ बोली है कि अगर इंडस्ट्रियलाइज कंट्री में देखिएगा तो वहाँ जो हेल्थ केयर का जो कॉस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा है। और वही है कि वहाँ पे फिर वो एक तरह से मतलब वो इंप्लीमेंट क्या करता है, तो obviously universal health care coverage को इंप्लीमेंट करता है जिससे लोगों को ज़्यादा दिक्कत ना हो। पर वही है कि जहाँ नहीं होगा तो वहाँ पे तो और ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। और यहाँ पे उन्होंने बताया है कि जो भी सर्विसेज मिलते हैं पब्लिक हेल्थ से रिलेटेड वो काफ़ी ज़्यादा वैल्यूएबल होते हैं। अब यहाँ पे वैल्यूएबल का मतलब ये नहीं हो गया कि कॉस्ट के हिसाब से, पर रादर देन अगर आप देखिएगा तो अगर कोई भी पब्लिक हेल्थ, अगर वहाँ जो भी पर्टिकुलर एरिया का अगर लोग, अगर जो वहाँ के लोग हैं वो हेल्दी हैं और अ, अ, मतलब स्वस्थ हैं, तो अगर उस उनका देखिएगा तो वो जो उनकी प्रोडक्टिविटी है वो काफ़ी ज़्यादा होती है। तो इस कारण से उन्होंने बोला हुआ है कि अगर जो भी सर्विसेज अगर रेंडर करते हैं, अ, पब्लिक हेल्थ, अगर वो उनको इन्होंने बहुत वैल्यूएबल बताया है और इस कारण से उन्होंने बताया है कि वो कॉस्ट डिजीज़ नहीं है। और हम समझ सकते हैं कि वो कितना ज़्यादा सपोर्टिव एक तरह से प्ले करता है जो एक, एक कोई भी इकोनॉमी में। इसके आगे इन्होंने ये बोला है कि अगर देखा जाए तो पॉपुलेशन हेल्थ और नेशनल इकोनॉमिक ग्रोथ जो है वो दोनों एक तरह से खुद के ऊपर में डिपेंडेंट है और एक उन दोनों के बीच में बाई डायरेक्शनल रिलेशनशिप है। तो इसका कहने का मतलब क्या हुआ कि अगर पॉपुलेशन हेल्थ अच्छी है तो उस पर्टिकुलर कंट्री का जो नेशनल इकोनॉमिक ग्रोथ है वो भी अच्छा होता है, और अगर नेशनल इकोनॉमिक ग्रोथ है अच्छा है तो उससे अगर देखा जाए तो पॉपुलेशन हेल्थ भी बहुत अच्छी रहती है। तो यही चीज़ उन्होंने यहाँ पे डिस्कस किया है। इसके अलावा उन्होंने बताया है कि किस तरह से हमारे पास एक रोबस्ट एविडेंस है कि अगर पब्लिक हेल्थ में और प्राइमरी केयर में अगर देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया जाए तो हमें बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक डिविडेंड्स भी मिलता है। और यहाँ पे इन्होंने बहुत सारी चीज़ें कोट की हैं, जैसे डब्ल्यू एच ओ कमीशन का रिपोर्ट हो गया, या इसके अलावा और भी चीज़ और भी रिपोर्ट जो हैं अदर इकोनॉमिक्स इकोनॉमिक्स द्वारा दी गई हैं। तो इन सब चीज़ों को कोस्ट कोट करके इन्होंने बताया है कि अगर पब्लिक हेल्थ में इन्वेस्टमेंट किया जाए और प्राइमरी जो हेल्थ सर्विसेज है उसमें इन्वेस्टमेंट किया जाए तो वो काफ़ी ज़्यादा बाद में डिविडेंड पे कर सकता है। और यहाँ पे इंडिया के बारे में उन्होंने बताया कि इंडिया में भी बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है और बहुत ज़्यादा गेन मिल सकता है इनको अगर वो हेल्थ में एक तरह से ज़्यादा वो करें, इन्वेस्टमेंट करें और खासकर health beyond illness care, illness care के अलावा भी जो भी चीज़ें इन्वेस्टमेंट है हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर और इन सब चीज़ों में, तो इससे बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। अब यहाँ पे हेल्थ बियॉन्ड इलनेस केयर को इन्होंने बताया है कि किस तरह से जो डेमोग्राफिकली यंग पॉपुलेशन है उनको एक तरह से प्रोटेक्ट किया जा सकता है, उनको और भी ज़्यादा इनकरेज किया जा सकता है कि आप पब्लिक हेल्थ केयर सेक्टर में आइए। इसके अलावा एजुकेशन और स्किलिंग दिया जा सकता है जो भी हेल्थ हेल्थ वर्कफोर्स है उनको, और, और भी जो सर्विसेज ऑलरेडी एग्जिस्ट करते हैं उसको भी अपलिफ्ट किया जा सकता है, साथ के साथ टेक्नोलॉजिकली एडवांसमेंट भी किया जा सकता है। तो ये सारी चीज़ें इन्होंने यहाँ पे डिस्कस की हैं। अब आगे इन्होंने वही चीज़ बताई है कि अगर इंडिया को भी एक इकोनॉमिक ग्रोथ के ट्रेजेक्टरी पे जाना है तो उनको समझने की ज़रूरत है कि हेल्थ केयर में कितना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। अब यहाँ पे इन्होंने एग्जांपल्स बताए हैं कि किस तरह से यूनाइटेड किंगडम ने एक तरह से अडॉप्ट किया था यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज, इसके अलावा जापान ने कैसे किया। तो ये सारी कंट्रीज़ को अगर आप देखिएगा, इसके अलावा South Asian South East Asian countries हैं, तो ये सारी कंट्रीज़ ने फेस किया क्राइसिस और उस क्राइसिस से निकल के फिर उन्होंने क्या किया, अपना अपना जो हेल्थ केयर सिस्टम है उसको इंप्रूव किया और इससे क्या हुआ तो ऑब्वियसली उनके उनका अगर आप देखिएगा तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट काफ़ी बढ़िया रहा है। तो यहाँ पे इन्होंने एंड में यही चीज़ बोला है कि greater investment in health is a winning bet for economic development और इंडिया को भी यह पर्टिकुलर चीज़ को करने की ज़रूरत है। और यहाँ पे वही बोला है कि जैसे ही कोविड नाइन्टीन चला जाएगा तो उसके बाद हमें पता है कि इकोनॉमिक और सोशल लाइफ में बहुत ज़्यादा चेंजेस आने वाला है, तो हमें ज़रूरत है कि हम, हम अपना जो होप है उसको बनाए रखें और होप को कैसे बनाए रखते हैं रख सकते हैं, तो वही है कि हेल्थ केयर सेक्टर सेक्टर में अगर हमारा इन्वेस्टमेंट बना रहे तो हमारा होप भी बना रहेगा। इसके बाद जो एडिटोरियल है वह बेसिकली डिस्कस किया हुआ है कि किस तरह से कोविड नाइन्टीन का जो कर्व है और जो भी प्रेडिक्शंस है वो ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट है क्योंकि बहुत सारे वेरिएबल्स इन्वॉल्व हैं और यहाँ पे अगर देखा जाए तो हमारे पास इनकम्प्लीट डेटा भी है, तो इस कारण से जो भी प्रेडिक्शंस है वो सही सही नहीं हो पा रहे हैं। अब फॉर एग्जाम्पल आपको मैं बताना चाहूँगा कि जो नीति आयोग का एक रिपोर्ट आया था कि सिक्सटीन ऑफ मई तक पीक पहुँच जाएगा। अब बहुत सारे और भी रिपोर्ट्स आ रहे हैं, वो बोल रहे हैं कि जून में और जुलाई में एक तरह से पीक पहुँचेगा, तो यह एक श्योरिटी से नहीं कहा जा सकता है क्योंकि अगर आप देखा जाए तो जो भी प्रेडिक्शन किया जा रहा है वो एक तरह से फेल ही हो जा रहा है। और इससे होता क्या है कि जो फेलियर एक तरह से देखा जाए तो हमें पहले तो एक सिक्योरिटी दी जा सकती है कि हाँ भाई आ, मतलब इस पर्टिकुलर एरिया मतलब इस पर्टिकुलर डेट तक सब कुछ ठीक हो जाएगा, पर वही है कि फिर बाद में अगर वो फेल करता है तो उससे पैनिक सिचुएशन क्रिएट हो सकता है। तो यही चीज़ यहाँ पे इन्होंने डिस्कस किया है और इन्होंने बताया है कि किस तरह से जो बहुत सारे मॉडल्स एक तरह से यूज़ किए गए हैं कोविड नाइन्टीन के कर्व को देखने के लिए और, और जो भी प्रेडिक्शन किए गए हैं वो क्यों फेल कर रहे हैं। तो यहाँ पे वही इन्होंने चीज़ बताया कि यह जो पर्टिकुलर डिजीज़ है ये काफ़ी नया डिजीज़ है और इसकी कई सारे वेराइटीज़ भी हैं और इसमें अगर देखा जाए तो हम लोग हर दिन कुछ ना कुछ नया फीचर सीख रहे हैं। इसके अलावा और भी पैरामीटर्स है वो तो हो सकते हैं जो कि मॉडल चूज करने में होता है, जैसे फॉर एग्जांपल कि इन्फेक्शन रेट क्या है, इसके अलावा इंक्यूबेशन पीरियड क्या है, रिकवरी रेट क्या है, बर्थ और डेथ रेट क्या है। तो ये सारी चीज़ें एक तरह से देखा देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा मतलब वेरिएबल्स क्रिएट करते हैं। और यही नहीं है, इसके अलावा भी और भी सारी चीज़ें हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल कि कितने सारे लोगों ने गवर्नमेंट का जो लॉकडाउन का जो प्रोविजन था उसको फॉलो अप किया है कि नहीं किया है। इसके अलावा और भी चीज़ें हैं, फॉर एग्जाम्पल कि जो भी इंक्यूबेशन पीरियड अगर देखिएगा कोविड नाइन्टीन का तो ये भी टू से फोर्टीन डेज है, तो ये भी एक वेरिएबल चीज़ होता है कि कुछ लोग हो सकता है दो दिन में ही इन्फेक्ट हो जाए, कुछ हो सकता है चौदहवें दिन हो।
ये तो हो गया। इसके अलावा कुछ लोग ऐसे भी हैं जो इस एसिम्प्टोटिक रहते हैं, तो उनका हम लोगों को पता ही नहीं चल पाता कि वो इन्फेक्टेड है कि नहीं है। तो ये भी एक, एक तरह से वेरिएबल चीज़ है और ये मतलब इसको डिटरमाइन करना और भी ज़्यादा डिफिकल्ट है। यहाँ पे इन्होंने एग्जाम्पल दिया हुआ है स्वीडन और आइसलैंड का, तो वही उसमें बताया हुआ है कि कितना ज़्यादा अगर आप देखिएगा तो वो एरोनस रहता है और उसमें अगर देखा जाए तो वो केसेस को डिटेक्ट करना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल है। तो यही चीज़ उन्होंने बताया कि अब ज़रूरत आखिर क्या है, तो हमें ज़रूरत यह है कि हम लोग अगर कोई भी प्रेडिक्शन करते हैं और कोई भी चीज़ें करते हैं तो उसमें जो एरर वाला पार्ट है उसको ध्यान में रखने की ज़रूरत है, जिससे हो क्या कि ऐसा कोई सिनेरियो ना हो जाए कि कॉमन पीपल के बीच में हॉरर और फॉल्स सेंस ऑफ रिलीफ आ जाए कि यह जो पर्टिकुलर जो चीज़ है यह इस दिन खत्म होने वाला है। और वही चीज़ है कि यहाँ पे सरकार को रखने की ज़रूरत है कि इस तरह के जो स्टेप लेते हैं जिससे वो प्रेडिक्शन करने की कोशिश करते हैं वो थोड़ा ध्यान से करें। तो ये जो आर्टिकल होगा और ये जो एडिटोरियल है ये हमारा आखिरी एडिटोरियल होगा आज का, क्योंकि इसके बाद जो एडिटोरियल दिया है वो हमारे लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि उसमें बताया गया कि किस तरह से प्राइवेट, प्राइवेट सेक्टर जो हेल्थ केयर सेक्टर है उसमें 15,000 करोड़ और भी के अलावा भी और भी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है। तो उसमें वहाँ पे उन्होंने वही सारे पॉइंट्स बताए हैं जो हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है कि पब्लिक हेल्थ केयर से रिलेटेड। तो वही सारी चीज़ें वहाँ पर भी हैं कि किस तरह से वो भी एक तरह से सपोर्ट कर रहे हैं और बहुत सारी फैसिलिटीज़ भी प्रोवाइड कर रहे हैं। तो ये एक दो दिन पहले भी मैंने डिस्कस किया हुआ है ऑलरेडी, तो मुझे नहीं लगता कि उसको वापस से डिस्कस करके एक तरह से डुप्लीकेसी की जाए चीज़ों की। और यहाँ पे एक फिर इसके बाद मैं बोलूँगा, आप पूछेंगे कि आप indianexpress के एडिटोरियल क्यों नहीं इंक्लूड कर रहे हैं, तो अगर आप वहाँ पे एडिटोरियल्स देखेंगे तो सेम टू सेम वही सारी चीज़ें जो हम मैंने एक दो दिन पहले ही डिस्कस कर लिया है। अब जैसे फॉर एग्जांपल एक था कि किस तरह से मिसयूज किया जा सकता है एपिडेमिक डिजीज एक्ट का, तो ये वाला चीज़ मैंने आपको बहुत डिटेल में अच्छे से बताया हुआ है। तो इसके अलावा फिर जो नेक्स्ट एक तरह से एडिटोरियल जो छोटू एडिटोरियल है उसमें वही बताया कि गवर्नमेंट किस तरह से इकोनॉमिक शॉक को हैंडल करने के लिए एक कंजर्वेटिव अप्रोच इस्तेमाल किया है, तो ये भी आज के एडिटोरियल में मैंने आपको डिटेल में बता दिया। और ये, ये जो है डिस्कशन, इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे आप एडिटोरियल देख सकते हो जो उर्जित पटेल द्वारा लिखा हुआ है। तो इसको मैं क्या करूंगा, इसको जो ये पर्टिकुलर टॉपिक है इसको अलग से डिस्कस करने की कोशिश करूंगा, क्योंकि ऑब्वियसली अगर आप यहाँ पे करूंगा तो अब ये वीडियो तो ऑलरेडी बड़ा हो चुका है तो और भी ज़्यादा बड़ा हो जाएगा और फिर आपके, आपके दिमाग में वो पर्टिकुलर चीज़ घुसेगा नहीं। तो इसको मैं क्या करूंगा, अलग से 10-15 मिनट का एक वीडियो बना के डाल दूंगा, तो आपको बेनिफिट रहेगा कि वो पर्टिकुलर चीज़ आपके दिमाग में अच्छे से जाएगी। और वही है कि इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ों को अगर अलग से डिस्कस किया जाए तो ज़्यादा अच्छा रहता है। तो अब हम लोग क्या करते हैं, इस पर्टिकुलर वीडियो को रैप अप करते हैं। और I hope आपको ये वीडियो जो है, ये एडिटोरियल डिस्कशन आज का अच्छा लगा होगा। आज बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स थे और मैंने अपने साइड से पूरी कोशिश की है कि जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो आपको अच्छे से बता पाऊँ। और आज मैं थोड़ा रिलैक्स होकर बता पा रहा था, इसलिए मेरे डिस्कशन करने में भी मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। तो I hope आपको जो ये वीडियो है बहुत अच्छा लगा होगा, आप अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। और जो आने वाले जो भी वीडियोज़ हैं, जो पुराने जो pt365 के वीडियोज़ हैं या फिर जो हमारे नए नोट्स हैं, तो वो सारी चीज़ें जो हैं ऑलरेडी वो आज शाम तक हो जाएंगी अपलोड। और हो सकता है कि आज से टेस्ट वगैरह भी जो है वो क्विजेज वगैरह जो हम लोग करते हैं वो भी स्टार्ट हो जाए। तो I hope आपको यह पर्टिकुलर वीडियो अच्छा लगा हो। आप लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे और हम जो भी ये है, मतलब हमारा जो चैनल है उस बेल आइकन को प्रेस करेंगे, जिससे जो भी नोटिफिकेशन आना हो आपके पास तुरंत से आ जाए। तो अब वही है, पढ़ते रहिए अच्छे से। और हाँ, एक और चीज़ मैं बोलूँगा, मैं कोशिश करूँगा कि अगर हो सके तो आज से चालू करता हूँ जो न्यूज़ एनालिसिस है, क्योंकि देख, देखिए अब मुझे भी सोना है, मुझे भी, मैं सो, सोता वैसे तो नहीं सोता हूँ रात में, पर ऑब्वियसली मुझे भी सोना है थोड़ा बहुत, तो हो सकता है कि थोड़ा टाइम टेबल चेंज अगर करूँगा तो फिर मैं न्यूज़ एनालिसिस को इंक्लूड करने की कोशिश करूँगा, जिससे जल्दी से आपको वो भी चीज़ें मिल जाए। आज मैं कोशिश करता हूँ अगर कुछ एक न्यूज़ एनालिसिस बना पाऊँ पंद्रह बीस मिनट का तो अच्छा रहेगा, पर फिर भी देखता हूँ, अब मैं अगर मेरे से हो पाया तो मैं ज़रूर कर दूंगा। तो चलिए अब वीडियो को ख़त्म करते हैं। Stay safe and study hard.